प्यारे दोस्तों जैसा कि आप सब जानते हैं कि बक्रैद आने वाली है इसलिए सब से पहले तो आप सभी प्यारे मुसल्मान भाई और बहनों को बक्रैद की बहुत-बहुत मुबारागबाद अगर आपका दिल करे तो आप भी हमें कमिट में मुबारागबाद लिख सकते है प्यारे दोस्तों बक्रेद आने से पहले उस दिन ऐसे होते हैं जब बक्रों की कीमत आसमानों को छुने वाली होती है यानि बक्रों की कीमत बहुत ज्यादा होती है और बक्रे की कीमत किसी की सोच से भी कई गुना ज्यादा हो सकती है आज हम बात करेंगे ऐसे ही बेश कीमती बक्रों के बारे में जिनकी कीमत आपकी जिन्दगी भर की कमाई हो सकती है दोस्तों वैसे तो बक्रों की कीमत बहुत ज्यादा नहीं होती लेकिन कुछ लोग अपनी अमीरी का दिखावा करने के लिए ये बताने के लिए कि हम बहुत ज्यादा अमीर हैं वो लोग आम बक्रों को ज्यादा कीमत में खरीदते हैं और उनकी बोली भी लगाई जाती है आज हम आपको कुछ ऐसे ही बक्रों के बारे में बताने वाले हैं लेकिन उससे पहले आप से एक छोटी सी गुजारिश है कि इस वीडियो को एक लाइक करके चानल को सबस्क्राइब जरूर कर लीजिएगा दोस्तो सबसे पहले बात करते हैं पाकिस्तान के उस 200 किलो के बक्रे के बारे में जिसे उसके मालिक ने नवाबों की तरह पाला है उसकी रोज की खुराक में दूद दही और बहरेन खालिस चारा जैसी नवाबी चीज़े शामिल होती है इस बक्रे की लंबी गर्दन और सुल् पुद दही खाता है उस बक्रे के एक दिन का खर्चा 1200 से 1500 रुपे परता है उसके मालिक ने बताया कि ये बक्रा इलाके का सबसे भारी बक्रा है और इसी वजह से ये बक्रा काफी कीमती भी है अगर बात करें उसकी प्यमत की तो ये बक्रा 5 लाक रुपे के साथ महंगे बक पर पर आता है ये पांच मन 20 किलो भारी वजन वाला बक्रा ये बक्रा मंडी में उतरते ही खरीदारों की नजर अपनी तरफ खेंच लेता है पांच फिट से भी ज्यादा उचाई वाला बक्रा सिर्फ धाय साल का है उसके मालिक का कहना है कि ये बक्रा सरदियों में देशी और गरिमियों में मक्कन के बिना ये खोराक नहीं लेता इस बक्रे के नक्रे किसी नवाब से कम नहीं जब तक उस बक्रे को कोई अपने हाथों से नहीं खिलाता तब तक ये जनाब चारे की तरफ देखते ही नहीं ज्यादातर खरीदारों को उसकी नवाबी अंदाज करते हैं यही इस बक्रे को और भी ज्यादा खास बनाता है दोस्तों अब अगर बात करें उस बक्रे की तो यह बक्रा कराची के एक मंडी में देखने को मिलता है सफेद रंग के बेहद खूबसूरत दिख रहे बक्रे का वजन तकरिबां 240 किलो है जो किसी भी बक्रे से काफी ज्यादा है इस वीडियो में दिख रहा है यह गुलाबी नसल का है इसलिए उसकी खूबसूरती लाजमी है और देखते ही बनते हैं पाकिस्तान के साथ साथ हिंदुस्तान में भी यह बक्रा बहुत ज्यादा पसंद किया जाता है तो दोस्तों अब तैयार हो जाईए अपन 24 लाक रुपे है जो के एक अच्छी खासी रकम होती है इस कीमत के बक्रे महंगे बक्रों में गिने जाने के लिए काफी होते हैं इस बक्रे के मालिक के मताबिक यह कीमत उस बक्रे के लिए लाजमी है क्योंके यह बक्रा एक दिन में लग भग 13 सु रुपे की खुराक लेता है जिसमें दूद दही मक्षन जैसे शाही चीज़े शामिल है दोस्तों अब बात करते हैं उस बक्रे की जिसने अपने जलूं से ना सिर्फ फैसलाबाद में बलके पूरे पाकिस्तान में बक्रों की शौकीन की निगाहें अपनी तरफ खेंच ली है और लोगों की तवज्जे को अपनी तरफ कर लिया है दर असल इस बक्रे ने फैसलाबाद में हो रहे बक्राशो को अपने 310 किलो वजनी जिसन के साथ जीत लिया है और चारों तरफ उसके चर्चे होने लगे हैं ये बक्रा मक्षी चीना नसल का सबसे खूबसूरत बक्रा होने का दावा करता है और व इसी भी बक्रे के लिए लग भख बहुत मुश्किल है और उसकी खूबियों को देखते हुए बक्रे के कीमत तक्रीवन 45 लाट रुपे लगाई गई है तो दोस्तों आप समझ lokसे होंगे कि ये बक्रा इतना केमती क्यों है उसकी कीमत तक्रीवन 45 लाट रुपे है दोस्तो अब अगर बात करें अगले बक्रे की तो वीडियो में दिख रहा ये काले रंग का बक्रा पिछली वीडियो में दिख रहे मक्षी चिना बक्रे से कम नहीं जिसका वजन तकरिबं 310 किलो है उस बक्रे को पाकिस्तान का सबसे भारी बक्रा माना जाता है उसके काले बाल उसको और भी ज्यादा खूबसूरत बनाते हैं और उसकी खूबसूरती निकारते हैं देश का सबसे भारी बकरा होने के साथ साथ ये अपने नवाबी शौक और शाही अंदाज के लिए भी जाना जाता है और पाकिस्तान का पहला सबसे भारी बक्रा होने के चलते उसकी खीमत 40 लाक रुपे लगाई गई थी दोस्तो अगले नंबर पर जो बक्रा आता है उसका वजन तकरिवन 300 किलो गिराम है दोस्तो ये बक्रा नवावो जैसा रहता है एक बक्रा होने के बावजूद भी ये किसी नवाव जैसी जिन्दगी जीता है उस बक्रे के रहने वाली जगह में एसी से लेकर कूलर पंखे तक अच्छी तरह से इंतिजाम किया गया है ये बक्रा बेहत खूब सूरत बक्रों में से एक है मुरबा और काजू बादाम जैसी शाही मेवा उसकी खौराक का लाजमी हिस्सा हुआ करती है यानि अपने खौराक में मुरबा और काजू बादाम जैसी चीजे खाता है अलाके का सबसे वजनी होने के साथ साथ ये अपनी बागी नसल के बक्रों के मुकाबले में बहुत ज्यादा खूब सूरत है जो उसकी कीमत को बढ़ाता है साथ ही लोग उसे खरीदने में बहुत दिल्चस्पी दिखाते हैं और धीरे धीरे पूरी दुनिया के बक्रा खरीदारों की जबान पे ये बक्रा च्छा रहा है दोस्तो अब बात करते हैं शाहीन नाम के इस बक्रे के बारे में जिसके चर्चे पाकिस्तान या हिंडुस्तान या फिर एशिया में ही नहीं बलके पूरी दुनिया में इस बक्रे के चर्चे हैं इस बक्रे के मालिक ने दावा किया है कि इस बक्रे की कद काथी और वजन से मेल खाता हुआ बक्रा पूरी दुनिया में कहीं नहीं मिलेगा यानि ये बक्रा पूरी दुनिया में एक ही है और इस जैसा कद काथी वाला और वजन वाला बक्रा पूरी दुनिया में नहीं है दोस्तो इस बेश कीमती बकरे का वजन तकरीबन 315 किलो है और अगर बात करें उसके ख़द काथी की तो लग भग ये 6 फिट उंचा है जो के किसी भी बकरे के मुकाबले में बहुत ज्यादा है उसके मालिक की माने तो शाहीन एक दिन में 10 किलो चारा खा लेता है और साथ ही दो किलो चना दूद मक्षन भी उसकी खोराक में शामिल होते हैं शाहीन बकरे को उसके मालिक ने एक साल की उम्र में खरीदा था और दो साल की उम्र तक उसकी खोराक के साथ साथ उसकी परवरिश की जाती रही उनकी कीमत भी अगर उसकी खरीदारी के हिसाब से लगाई जाए तो ये तक्रीबन 6 लाक रुपे का बकरा मंडी में है दोस्तो अगर बात की जाए अगले बकरे की तो गुलाबी नसल के सफेद रंग की इस बेहद प्यारे और नायाब बकरे का नाम किंग है ये बकरा पूरी तरह सफेद रंग का है और उसके जिस्म पर एक भी दाग नहीं है 28 इंस से भी ज्यादा लंबे कानो वाला किंग अपने आप में एक मिसाल पेश करता है ये किंग नाम का बकरा सिर्फ अभी एक साल का है और उसने अपनी खूबसूरती के जल्वे बिखेरना शुरू कर दिये है उस बकरे के मालिक का उनके लिए प्यार का अंदाजा आप इसी बात से लगा सकते हैं कि इस बकरे के मालिक ने उसे दो कड़ो रुपे जैसी भारी रकम में भी नहीं बेचा था यानि दो कड़ो रुपे जैसी बहुत ज़्यादा भारी रकम में भी उसके मालिक ने उसे बेचने से इनकार कर दिया था इस बक्रे की खुबसूरती ही ऐसी है कि जो भी बक्रे का शौक रखने वाले उसे देखेगा तो यकीनन उसे पाने की कोशिश करेगा पाने की चाहत करेगा बक्रों के शौकें जानते हैं कि ये खुबसूरती आसानी से दिखने को नहीं मिलती है बेहद आम दिखने वाला ये बकरा ज्यादा खास नहीं है ना तो ये बहुत ज्यादा उंचा है और ना ही उनका बदन बहुत ज्यादा भारी है जैसा के हमने आपको उपर बताया बहुत बहुत भारी बकरा भी है लेकिन इस बकरे के साथ ऐसा नहीं है ना ही भारी बक्रों के मुकाबले का वजन कुछ खास है लेकिन उन सब के बावजूद भी ये बक्रा दुनिया का सबसे महंगा बक्रा है दोस्तो है ना चोकाने वाली बात